दुनिया में एक बहुत फेबस जादूगर हुआ है उसका नाम है पुडीनी इतना बड़ा नाम था उसका कि आप पुछो मत वो आज तक का दुनिया का सबसे बड़ा एसकेप आर्टिस था कहते थे कि उसे किसी भी तरह के बॉक्स में बंद करके पानी में फेक दो तो ना जाने कैसे वो पानी से बाहर निकला दा था अब आपको तो पता ही है कि अगर कोई आदमी डूब रहा हो और उसे 10-15 सेकेंड के अंदर बाहर ना निकला जाए तो मौत हो जाती है मगर ये आदमी सैकड़ों बार पानी में 20-30 फुट नीचे ताला बंद बॉक्स में से बाहर निकला दा था और एक बाद जब इसे बॉक्स में बंद करते थे तो ऐसे नहीं बंद करते थे उसके हाथों में हतकडियां लगाते थे पैर भी बांदेते थे तो जब इसे पानी में फेकते थे तो सबसे पहले इसे अपने हाथ और पैर खोलने पड़ते थे अब हाथों में बंद हतकडियां उसमें लगे ताले को वो कैसे खोलता था भागवानी जाने आज तक किसी को नहीं बता और जब तक वो हाथ खोलता था तब तक बॉक्स में पानी भनना शुरू हो जाता था तो उसे अपनी सांस भी रोकनी भड़ती थी तो ना जाने कैसे वो बॉक्स को खोलके अपने आपको डूपने से बचाते हुए बाहर निकलता था किसी को नहीं बता ऐसे ही एक जादूगर का केस है इसमें जादूगर को बॉक्स में बंद करके पानी में फेका तो वो बाहर आये नहीं लोग समझ गए इस जादूगर ने कुछ फ्रॉट किया है गुस्से में उन्होंने बॉक्स को बाहर निकाला और खोल के देखा तो वहाँ पे जादूगर था ही नहीं था ही नहीं वो ना जादूगर और ना जादूगर की लाश और तो और उसके बाद वो मिला ही नहीं लोगों को पता ही नहीं चला कि वो जादूगर गया तो गया का दूसरे दिन जब तो हमने बॉक्स को देखा, तो हम भी भोचक्के रह गए, क्योंकि बॉक्स के उपर फिर से टाला बनता, किसी को नहीं मालो, बॉक्स के उपर अचानक टाला कहां से आ गया, खैर, हमने बॉक्स को खोला, और जो देखा, क्या बताएं आपको कि बॉक्स के अंदर क्या था, क्या हुआ था? क्या ये बक्सा देख रहा है आप लोग मेरे साब से ये बक्सा खाली है हमारे ओडियों से दो लोग के लिए बहुत सारी तालिया खाली है थैंक यू अब कुछ दिर बाद मैं अपने आपको इस बॉक्स में बंद करूँगा इस बॉक्स को एक बहुत मोल्ती सी चेन से मांदा जाएगा जरा चेन दिखाएंगे चेन को एक बहुत बड़े ताले से मांदा जाएगा और ताले को एक चावी से लोग किया जाएगा और चावी मेरे पास नहीं रहे उसके बाद इस बॉक्से को मैं जोवान समेट इस स्विंग पूल में फैका जाएगा एक आप लोको क्या लगता है कि इस स्विंग पूल में मैं इस बगसे में ताले समेट चेन समेट कितनी देर रहे था बताएगे 10 मिनिट 15 मिनिट अज़ागंटा वलत तीन गंते तिन गंते तक मैं इसी स्विंग पूल में इसी बगसे में बिना साच लिये रहूंगा तो भगवान करें, कि आप लोग की तालिया सुनने के लिए में जिंदा रहूं और फुरू करते हैं, जालू कर जोवान के बहुत खतरनाक खेल क्रेन नी चलाओ लगव थीचो पता नहीं मुझे, मुझे बहुत डर लग रहा है कहीं उन्हें हो, कुछ हो गया तो पाभी आप फिकर मत करो, भाईजा को पता है वो क्या अगर रहे बाईयों और बहनों, जैसा कि ये इंसान दावा कर रहा है ये स्ट्रिविंग पूल में पड़ा हुआ वो टंग उस टंग के अंदर जादूगर जोवान जो के दावा करता है कि तीन घंटे तक पानी में रहेगा और फिर जिन्दा वापस निकलेगा लेकिन आज मैं आपको पताना चाहता हूँ दरअसल उस टंग में कुछ भी नहीं है, वो खाली है ये आदमी जूट बोल रहा है, ये साथा जूट है मेरा यकिन कीजिए, जोवान से बॉक्स के अंदर ही है अगर मैं जूट बुर रहा हूँ, तो इस टंग को बाहर निकालो और खोल कर दिखाओ आपने के सामने ही तो जोवान से बॉक्स के अंदर गई ते, आप लोग है मैं आप से ये बात साबित कर देना चाहता हूँ कि ये टंग में कुछ नहीं है एक दम खाली है जिखाव में धिखाव निखाव गालो निखाव भार निखाव वार功। तो जिखाव भार को इत उखाव को आप ते Clay को फोमार ये तة कोस driven Khovिने का संऔर कि अपने आखों से देखिए आपका ये होनहार जादुगर योवान कितना मकार और कितना चालाग है कोई भी निये स्ट्रंक में देखिए अपने आखों से जानी मानि जादुगर जोहान जब से उस बॉक्स में से गायब हुए हैं तब से वह कहीं भी नहीं मिल पा रहे हैं यहां तक कि वो अपनец घर भी नहीं लुटे हैं और दूसरी तरफ लोगों का गुसा भी बढ़ता जा रहा है और उन्होंने जादुगर जोहान के घर के बाह बहुत मारा सबने मेरा हाथ भी तोड़ दिया अब तो बाहर जाने में भी डर लग रहा है कहीं लोग मार मार के हल्वा ना बना दे तुम लोगों को अपनी मार की पड़ी है और मुझे यहां टेंशिन हो रही है कि आखिरों गए तो गए का फोन मी नहीं लग रहा है उनका क्य मुझे नहीं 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 बता आपके सामरी तो सथ अग होख बाद बार भही बत अत मत दोरा ऑँ मैं जानती हूँ अम내 का जानती हूँ कि वह उसबकसे से निकल ले हिने है ना तो फिर गये कहा पे हम एहा है कहा नहीं नहीं खोई तो रास्टा होगा नुस निकलने का हम मा कसम कैसी कसम इस इस जादू का राज किसी को ना बताने के सर सोचा करता था कि मैं भी एक जादूगर बनूगा और सारी दुनिया को अपनी उंगली पर नचाओंगा अब देखा ना जादूगर बनना इतना असान नहीं है हां सर इस पत्थर को देखकर तो ऐसा ही लगता है अगर यह मेरे सर पे लग जाता तो तो बची कुछ अकल भी चली जाती है मैं कोई योग नहीं मर रहा हो फ्रेडरिक्स शार्दा जी मुझे अभी तक समझ में नहीं आ रहा है कि आप हमारे पास क्यों आई है जादूगर जी गायवें एक दो दिन में आ जाएंगे डोट क्यों अपास कंस कर दो पिसता जाएंग अजय को मांससा के कुछ कंच जाए ठील सब्लिए के देखे, सब लोगों की आखों के सामने से गायब होगे वोग्स में से, हाँ, किसे ने खेंच कर तो नहीं निकाला, वो खुद निकल गयोंगे चुपके से, तो फिर हम ये कैसे मान ले, कि उन्हें कुछ हो गया है। सार, वो, आच्चली, कुछ दिनों से उन्हें धंकी भरे लेटर्स आ रहे थे। धंकी भरे लेटर्स? कौन? कौन बेज रहे हैं? वो तो मुझे नहीं मालूम, लेकिन मुझे लगता है कि उनका गायब होना और ये लेटर्स का कोई न कोई तालूब जरूर है। मैं तुम्हारा राज जान गया हूँ और अब सारी दुन्या को बता दूंगा। खून का बदला खून। अपने अधीद से भाग नहीं सकते हो तुम। तुम्हारा थी तुम्हारा पीछा कर रहा है। कब, कब से आ रहे हैं ये कंजवान को? कुछ एक महिने से सर। सर, मुझे तो लगता है कि वो आदमी जिसने हला मचाया था ना उसी का काम है। पतानी उसे भाईया से क्या कुंदख थी। कौन है ये? कुछ मालू मैं आपको? पतानी, कहां से आगया वो अचाना? पहले कभी देखा उसे? कभी मिले? नहीं सर। सर, बॉक्स के उपर ताला लगावा था। फिर वो बॉक्स के अंदर से गायव किस हो गए? सर, वो एक्चली जोवान अपने जादू का राज किसी को नहीं बताते था। ठीक है? हम वही चल कर देखते हैं जहां से सब कुछ शुरू हुआ है सर, जोवान के साथ काम करने वाले असिस्टेंट्स सब गायव हो गया है उनका कुछ बता नहीं चल रहा है सर। और वो बॉक्स जिसमें से जोवान गायव हो गया उसका क्या हुआ? वो भी गई नहीं मिल रहा है सर। अरे ये देखिये सर। ये बगषा ये पर बढ़ा था, प्रूमिंग पूल अंदर ये किन स्विमिंग पूल में बगषा दाला किस ले है अरे लिकिन ये शोव बात तो बगषा खुल गया था ना तो इसके दाला केसे लगा हुआ है विवेक परड़िक, गुजव बादी में हाँ, सर रिये, उठाना ये वक्स भोट भारी है, सर मिक्से में पानी भर गया हो के फ्रेडिंग? इतने मेले पहला नहों रोत हैं क्यों उठाओ? अरे में कह रहा हूंनों की भोट भारी है बड़े बड़े पत्थर भरे सर इसमें खेलिक वोग आते हैं सराइए यह ज़ी ज़ीज हुआ है हुआ है कर दो कर दो हुआ हुआ है कि अुँछ, अँड! किलें शहें, कि अुँछ, क मुई खंग! कि अुछ, कि अँछ! किlee ngày, कि अुछ, खंग! कर दो आज़ा कि अधर जुवान की लाश तो नहीं दया अंदर जो पलता हो इस के लोग तो कह रहेते जब चो स्टार्ट हुआ था और बॉक्स खोला गया था तब तो खाली था ये बॉड़ी बॉक्स के अंदर बाद में डाली गई है जोवान ने तो नहीं मारा इसे सर पे जो गैरी छोट लगी थी उससे मौत हो गई इसकी इसने काई मतला अरे इतने साल हो गये मुर्दे देखते देखते डॉक्टर साब ये तो छोटी सी बात है पता ही चल जाती है अभिजीत साब अगर ये छोटी सी बाते हैं ऐसे दिखने लगे ना तो हर डिटेक्टिव डॉक्टर सालू के बन जाए अब तो बिना मतलब अड़क रहे हैं आप कहां और हम कहां अचा मारा तो ये सर में चोट लगने से ही है ना ये नहीं ये पानी में डूबने से मारा है क्या पानी में डूब रहे हैं तो तुमाने कहने का मतलब है कि जब इसे बॉक्स में रखा गया तब ये जिन्दा था इग्जैक्ली इसके फेपड़ों में से हमें स्वीमिंग पूल का क्लोरीन वाला पानी मिला है अब जी जोआन का जादू का शो इस नहीं बगाड़ा था शायद दो तो उसके जिगा पर ये आदमी ये कैसे पहुंच गया बखसे के अंदर तो फ्रेडिक्स क्या पता चला कुछी नहीं पता जाना सर उपर जे बखसे का डगकन बंद हो गया एक बात बोलू सर बंद बखसे के अंदर कभी नहीं बैठना चाहिए सर अच्छा आज़ दम पुरीजी चीज़ है ये है कैसे पता नहीं क्या आद या लेक्सी तोटता रहे का ये जी जी कि अच्छा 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 और वो भी इसके विंड़ बुरी तरह से कट गया है बहुत अगर डूबने से नहीं मरता तो वेंड़ पाइब के कटने समर जाते याद मगर ये काच्छा टुकड़ा अंदर पहुंचा कैसे है कि यह देखो बहुत लगबग 48 घंटे हो गए इस तुकड़े को इसके विंड़ पाइड़ पाइड़ सबसे पहले हमें ये पता लगाना चाहिए कि आखिर ये आदमी है कौन देखिए मैं के से बता सकती हूं कि वो आदमी कौन है लाज जादू अले बॉक्स में से मिली है तो कुछ तो पता होगा उसके बारे में समझे आप उस आथ में ने जोवान का भांडा फोड़ा है है ना और अब उसका खून हुआ है तो इसका क्या मतलब निकला जिसका भांडा फोटा है फुन वही करेगा आप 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 कहना क्या चाहते है कि जोवान ने खून किया है हाँ खून करके गायब हो गया नहीं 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 वो इसा नहीं कर सकते है उन्हें कोई पसानी की कोशिश कर है हाँ और कौन हो सकता है बुझे क्या मालूम कौन हो सकता है कोई भी हो सकता है उसका दोस्त उसक्त अक्षे अक्षे ये कौन है जोवान का असिस्टेंट भाई और अक्षे के बीच में कुस टेंशन थी पिछरे दिनों से टेंशन? कैसी टेंशन? वो, वो क्या है कि अक्षे चाहता था कि जोवान उसके मैजिक ट्रिक्स अक्षे को सिखाए लेकिन जवान ने कहा कि वो अभी भी बच्चा है, वो सीखने में उसे टाइम है, तो शाहिद इसे लिए है. नहीं नहीं, नहीं अपसल्यूटी शोट, अक्षे नहीं खून किया है, हाव इविक्ट, क्या, अठीक है, अब लोग अभी आते हैं, सर, कुछ ज़रूरी काम है, मुझे और देया को जाना पड़ेगा, तो शाहिद अब क्या कह रहे थी अक्षे के बारे में, हमें अनर वो कांच त्था, अब एसा है जैसे उस लाश के गले में से मिला पा, इसका मतलब है कि वह आदमी मरने से पहले इस हर में आया था, वह आदमी बहुत में था जब कांच टूटा होगा, कांच टूटा और किसी तरह से उसके गले में कहां औस इशादह नहीं जूर जो रहें पोल रहें, ये दोनों जानते हैं कि वो लाश किस की है दीखो अगर काच कहर में टूटा है तीन दोनों ने उसके टुकड़े कहीं तो चुपाया होंगे कर दो पेके होंगे अलिए, उच में निक्रिश है काज का एक छोटा सा तुपड़ा भी मिल जादा ना प्रोड़ टारिका बता देती की चकर क्या है क्या वात है अब जी आज कल तुम ले नाम लेना ही छोट यह सिर्फ डॉक्त तारिका ही अगार मेरा मतलब है कि टॉक्टर सालूंखे से पूच लेते है है यह क्या है सेलो कुछ तो मिला है आप ते छोर गी लंगोदी से अब Pizza शींगे किससे Dr. च्रओंजें से यह ड्र टारिका से अब था भो अबकॉर्स ॥र्अपूर्टर सालूंखे से पूचेंगे कि यह क्या है यह रच्टर तारिका कै क्या वो तो सीख रही है बी कर दो कर दो कर दो कर दो कि अधर पता चल जाता है तो पॉस यह दोनों टुकड़े एक ही कांच कि इसका मतलब सर जब जोवान की घर में कांच टूटा तब यह आदमी भाही पर था उसके घर पे अरे आपने तो मेरे मुग की बात चीनी डॉक्टर तारीका देख हम दोनों एक ही तारीका से एक ही तरीके से सोचते हैं सर मेरी समझ में यह नहीं आ रहा है कि इस आदमी ने कांच का टुकड़ा खाया किसे फ्रेडरिक्स जब एक कांच चूटा तो शायद एक कांच का टुकड़ा इसके खाने के अंदर या चायवाई के अंदर गया होगा और इसे पता भी नहीं चला होगा कि कब उसके पेट के अंदर हो टुकड़ा चला गया लेकिन अगर या आदमी वहाँ पर था तो इसका मतलब है यह शारदा हमसे जूट बोल रही है इस काच को पैचानता है यह कहां से मिल आपको यह तो हां यह तो यह तो क्या बोल यह तो हमारे घर के लेम का काच है वाँ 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 काच देखते ही दिमाग के दर्वादे खुल जए है ज़रा यह देखो क्या दे कौन है यह तो वही आदमी है ना जिसकी लाश बॉक्स में से मिली थी अरे वाँ इस सब याद है सर इने सब याद है अब तो खुशी के दिन आ गए है किस तो यू सौल हो जाएगी है ना अब बता क्या नाम है इस आदमी का देखिए सर हम आपको पहले भी कह चुके हम नहीं जानते बखवास फोटो को जहनती है आदमी का दुकरा मिलाया एप और वो काच का दुकरा इस काच में से आया है नहीं तुमारे गर का टूटा हुआ काच दूटा हूआ का दूटा उस आदमी के गले में कैसे पॉंच़ा है है पता नहीं पता कैसे हाँ वाद तुम्हारे खर पर ही था जब ये काश उटा था देखे आप ये सब दोड़ जबनास्ती नहीं कर सकते हाँ था या नहीं हाँ था या नहीं थेखे आप इस तरह से एक ऐसा थपड मारूंगी ना सब सच पोलने लेगी पोल पोल देखे मैं था सब सुम्हारे एक पहलता मैं था आप हमयना रस्ते पर हेZA बालूमे ना कॉन है अप मालूम मैं तो फिर पेले क्यों कह रही थी मालूम नेयृ कि DENNIS क struggling कि युब का पेलंगी है या निगों दुस्कराज कर नहीं था भदिट आ दो दिन पहले जब मैं घर लोटी तब निवत कर तो जसर्डा तूम बहुत जल्दी आ गगी अला हमारी बदत करता हम एक ये ये स्टु अलोने बदक करता हैं कुछ निए बस आ इसे ऐड इसे कांच एके काच्च कि टूट रिवा दोट अब बावब है यह एक यह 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 मेरी घलती से वा अ इसमें जो वान का कोई दोश्ट नहीं अई आप कँ उटिए यह आप कॉशार यह नहीं है जह नहीं है? और फाबी जी ज्टा था के चाई पीते पीते हैं एक और यह तूटके इंचा ज्टे पीदे पीते अब को चाई पीना या चाय खंड़ी होई तो फिकर ना कर मेरे दोस्त पुरानी दोस्ति और खंडी चाई मुझे बहुत पसंत है तो इस तरह से वो कांच का टुगड़ा चाह के साथ उसके गले के अंदर के है आँप शायद उन दूनों के पीछ में जगड़ा हो गाँगा और शायद वो कांच तूट गया होगा जिवान ने तुम्हें कुछ और बता था वजादबी के बारे में? मतलब कुशाल के बारे में? हाह, वो ये कि जदूकर त्रिम्बक ने उन्हों को सारी जादू सिखाए थे गॉबर्मेंट का सील लगा हुआ है इसकिल कि नोटिस भी लगी हुई है लगता इसमें टेकस नहीं भरे थे एक मिनटे यह चादु को ट्रिमबग यह रहते हैं ना रहते हैं नहीं सर रहते थे क्या मतलब वो आठ साल पहले मर गए और अब तो ये घर सरकार के कभजे में है आग साल पहले मर गए उनके साथ कोई और भी रहता था जी नहीं वो अकेले रहते थे उनके कोई घर वाले भी नहीं थे नहीं कोई नौकर था अबीजीत यह त्रिम्बक और कुशाल दुनों मर चुके और जौन गायब है अभी जौन और कुशाल के बीच में हुआ क्या यह अब कौन बता सकता है सर शायद यह हमें जौन के घर से ही पता चलेगा ब्रेडी और विवेक दिन्दा चिपके हुए माँ पर आगे यहां पर बहुत मच्छर है सर यहां पर बहुत मच्छर की क्रीम लगा रहा हूं सर मुझे तो अभी तक एक भी मच्छर ने नहीं कटाई यह सारे मच्छर तेरे ही पीचे के पड़ते सब आपकी खाल हाती की तरह मोटी है साथ मच्छर को मरना है पो काके नहीं ना फिर मतलब मैं हाती हूँ अरे नहीं मतलब मच्छर आपसे डरते हैं साथ हाँ इसे वोलो ना बुटता साथ कोई बाहरा रहा रहा यह तो शार्दा है इतनी रात गयत यह आके लिए कहां जा रही है लोग सर शार्दा कहीं जा रही है हम लोग उसका पिछा करते हैं सर और आपको बता दे रहेंगे राइए कि अब वह देख नहीं है नहीं है वह शार्दा अलग है कि जरूर कुछ खोटाला है सर चलो कि मोबाइल मुझे दे ड्राइविंग करते समय फोन पर बात नहीं करनी चाहिए है हलो आ सर वो वो राइट की तरफ जा रही है सर कि मोबाद है कि खाहिए धि करते सर वह दो बाहा है कि मोबाद थाज थाई़ सर अभें पर खाहाईई है कि मोबाद का जया है झाल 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 तुम यहां क्या करते हैं? भावी यह सवाल मुझे आपसे पुछना चाहिए तुम्हें यहां नहीं आना चाहिए था किसी ने तुम्हें देख लिया थो भावी चल क्या रहा है? इतनी सुंचान जगा पे रात में क्या कर रहे हैं आप यहां पे? वो मैं जोवान का मेंसेज आये था उन्होंने काहा कि मुझे यहां मिलेंगे इसलिए मैं भावी जोवान आगया अक्षे यह क्या? यह तो जोवान का एसिस्टेंट है खोड़ा पाहड निम्ला चुवा अक्षे तुम तुम यहां क्या कर रहे हो? जोवान सर का एसमस आया था मुझे जोवान का एसमस? जोवान का एसमस तुम्हें भी आया था? हाँ लगता है कोई उन्हें कुशाल की खुण के इल्जाम में फसाने की कोशिश कर रहा है खुण अगर जोवान ने नहीं किया है तो छुपावा क्यों है वह आप लोग आप लोग यहां जोवान को गिरफतार करने आये हैं? गिरफतार नहीं करेंगे तो क्या आठ्टी उतारेंगो इसकी? खुंकर दे हुआ है वह? नहीं, मैं अपने नहीं दोगे मुझे जोवान को यहां आने से रोक रोगा जोवान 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 हाँ ही लिख्या जोवान के लाश है जोवान? इस केस में सर, नील, शार्दा, और अक्षव. रिक, क्या अक्षव और शार्दा सज बोल रहे हैं? तुने पता किया? हाँ सर, मैंने फोन के रेकॉर्द्स चेक कर लिये, दोनों मुबाइल फोन पे एक ही वक्त पे जोवान ने मैसेज़ बेचे, रात के साड़े आठ बजे, बाट? साड़े आठ बजे? ओई साड़े तुम्हें क्यों जटका लगा? अरे यार यार ये आदमी तो 6-7 बजे मर गया सर, यह भी तो हो सकता है कि कुशाल का खुंट जोहान ने किया हो और जोहान को किसी और ने मारा हो? बच्चा होशार हो गया है गुड़ गुड़ बाइदी वी और राइट सारे लेटर्स एक ही साथ लिखे गए तर्ये देखिये जरा इस बॉक्स को देखिये तो यहए भी कहता है कि वो धमकी भरेक्ट उसी आतमें लिखे होंगे जिसने इस बॉक्स को पेंट किया है वेक उससिस्टे को फोन करो क्या निमें तक अक्षे फोन करो इसमें इस बॉक्स को किस ने पेंटिया राव यह सर्दू अलो अक्षे हम ऐसे एडी से बात कर रहा हूँ उस जादू के बक्से को किसने पेंट किया था पिछले हाफते क्या? किसने? सच बोल रहा है? ठीक है साक्षे कह रहा है कि इस बक्से को एक साल से पेंट ने किया गया है ओ चिए भी दो हो सकता है कि ये वो बॉक्स नहीं कोई दूसरा ही बॉक्स है मतलब किसी ने असली बSaaría नकली बॉक्स है रख दिया जयop नकली वाला बॉक्सा यहां पानी में डाल दिया है कि बीवाला का है कि इतना बड़ा बॉक्स है कोई टेंप बगर लाए होंगे ले जाने के लिए हां मगर अभी जी ये खुनी इतना बेवकूफ तो नहीं कि इतना बड़ा बॉक्स सब के सामने ही ले जाए अश्वा अश्वा टार बॉक्स लेगे लेगे लेंके शपादी हो जैस तो में केराँ जुनो जुनो जुना दो आट आट अचिदराशिघ जुना कर दो, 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 क कटे जुए अजल में ऐस अचिए अच्ट ए घ्जए अच्टन आइ इंग refuse एफ विशना आपने जोड़े चौटर मार्यश को लग है लगत वागत टाम अगरिया इस बाक्से अंदर से वागा का इस यह यह झान छेक वागत अट थै यह वागत अइस में अगण यह इस फर्मा कि अरे यहां से लिखला है वह यह बात है जोवान के जादूई बखसे का जादूई दर्वाजा है बंकाना बहुत कि अगर जादूगार जोवान ने अपने कपड़े इस बखसे के अंदर छोड़े तो फिर वो नंगा भागा अगर किसी देख भी लिए अगा न तुम वेसी चर्म के परें मर क्या होगा जहां तक मुझे लगता है कुछ ऐसे हुआ होगा उस रात तो इस तरह से जोवान ने अपने कपड़े उतार कर अपने असिस्टन के कपड़े पहन लिए और फिर इस जादूई दर्वाजे से बाहर निकल कर घीड में जाकर खड़ा हो गया और किसी को पता भी जाता है असर जब तीन घंटे बाद ये बॉक्स पानी से बाहर आता तो इसी दर्वाजे से जवान अंदर गुज जाता अर अपने कपड़े पहन के बाहर आजा अरे पापर बाप इतना बड़ा धोका सर जादू आखो का धोका ही होता है तो इसमें भी बॉक्स बनाया है उसे तो ये सब सिक्रेट मालू मैं है तो पही खून उसी ने तो नहीं किया है तो सकता है बता करो ये बॉक्स इसने बनाया है तो यह तो तरिमबक का नाम लिखा है तरिमबक? तरिमबक तो मर चुक है? सब एक और फाक्स हारा है राहा है चायल उसी फोटो भी आरही है सर्ण यह आज मैंने आप सब लोगों को इसलिए यहां बुलाया है ताकि मैं उस आदमी का नाम ले सकूँ जो जो नाम जोवान ने कमाया है उसे और आगे बढ़ाएगा और जोवान की भी यही इच्छा थी कि उनके बाद अगर उनकी जगे कोई भी लेगा तो वो यही आत्मी होग और वो उत्तरा अधिकारी और कोई नहीं बल्कि जोवान का छोटा भाई है नील नहीं यह नहीं हो सकता यह यह कल का बच्चा क्या जाने जादू क्या होता है मैं इतने साल से जोवान के साथ मैनत कर रहा हूं यह हक मुझे मिलना चाहिए मैं समझती हूं अक्षे लेकिन ले देखो अक्षे भाई जो फैसले कर दिया है उसे कोई नहीं बदा सकता एसी कि तैसी फैसले की तुम जादूगर लोग भी दुनिया के आखों में न जाने क्या क्या धूल पेंचते हो अच्छा हो गया इसी पी ताप क्या आप आगए मैंने आप से कहा था ना कि बहुत खतरना के देखे और असर इसे नहीं बहिया का खून क्या होगा जोवान का खून इस अक्षे नहीं ट्रिंबक की बेटी ने अब यह मत पूछना कि त्रिंबक की बेटी कौन है कौन है कौन है एक सीपी साहब ने कहाना की मत पूछना समझ में नहीं आता क्या यह है त्रिम्बक की बेटी नलीनी त्रिम्बक तुम्हारी शार्दा भावी यह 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 तब जूट है मेरा नम तो शार्दा है जूट तुम ही नलीनी त्रिम्बक हो शादी के बाद तुमने अपना नाम शार्दा रख लिया हाँ हाँ मेरा नाम नलिनी ट्रिंबग है और इसलिए हम से जूट कहा था कि ये कुशल और ट्रिंबग की पुरानी जिन्दगी के बारे में कुछ नहीं जानती है सब कुछ जानती थी है उस बक्से का राज भी और हमारे सामने नाटक करती रही तुम्हें मालूम था कि जूवान कहा पर है इसलिए तुमने उसे वहाँ बुला दिया उसका खून किया और उसके फोन पर ही खुद को ही ने समस कर दिया और साथ में अक्षे को भी एक समस भीज और जोवान तोनों ने मिलकर मेरे पिता त्रिंबक का खून किया था क्या जोवान तुम्हारे पिता का खूनी अगर ऐसी बात थी तो पिर शादी क्योंकि तुमने उससे है क्योंकि शादी से पहले मैं यह नहीं जाती थी कि मेरा पती खूनी है और वो मेरे पिता का खून कि उसने मैं, मैं यह नहीं जाती थी मुझे तो ये बात तब पता चली जब कोई तुछ पर भरोसा नहीं करेगा जुवान, कोई तुछ पर भरोसा नहीं करेगा कोई भी यह नहीं माने का कि तुछ पर भरोसा नहीं करेगा कि तुछ पर भरोसा नहीं करेगा जुआन दे मजीशन अच्छा है जुआन को ब्लैक्मिल करेगा है जुआन को ब्लैक्मिल और मैं अपने आपको किसी भी तरह संभाल लिया ये कभी दिखावा नहीं किया कि मैं कुछ भी जानती हूँ अफकले की आप तो एरे दिल में लग चुकी थी अगए तुमने कुछाल की लाश को उस नकली बॉक्स में क्यों डाल भी किंगी मैं किने कोई पर दो किने कि में अस्लियत तक पुछने और किसी को भी पता चले कि में त्रिमबक की बेटी हो लेकिन जोआन ने तुम से शादी की उसे तु मालूम था कि तुम तुम त्रिमबक की बेटी हो उसे डर नहीं था कि कहीं वोल खुल गई तो नहीं क्योंकि कुछ ऐसे जादू थे जो मेरे पिता ने सिर्फ मुझे ही सिकाय दे और किसी को नहीं माना के तुमने ये सब अपनी पिता की मौत का बदला लेने के लिए किया मगर जर्म जर्म है और उसकी सजा तुम्हें भुगत नहीं पडेगी कर दो जर्म हाँ